हेलो फ्रेंड नमस्कार मेरे इस चैनल में आप सबुझा बहुत बहुत स्वागत है आज का डी आई वाई है कोकोनेट सिल क्राफ्ट डी आई वाई शुरू करने से पहले आप से निवेदन है कि यदि आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दे और बेल बटन को भी दबा दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही तो आईए चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो वीडियो शुरू करने के लिए हमें चाहिए कोकोनेट सेल को सेंट पेपर की साहता से इस तरह स्मूध कर ले और बोतल की उप की साहता से इस शीडि के चारों ओर लगा ले इस क्ले की साहता से अब हम इस पर डिजाइन बनाएंगे कैसे आप इसमें कैसे भी डिजाइन बना सकते हैं अभी मैं यहाँ पर इस तरीके का डिजाइन इसके चारों ओर बनाओंगी इस तरह का और इस तरह का इसके चारों ओर डिजाइन बनाओंगे देखिये मैंने कोकोनओज सेल में इस सब डिजाइन बना दिया है और इस बोतल के उपरी भाग में भी डिजाइन बना दिया है क्ले की साहता से, अब हमें क्या करना है कि इसे सब को ब्लेक पैंट से पेंट कर देना है, इस तरह इसीडी, कोकोनेट सेल और बोतल तीनों को हमें काले रंग से पेंट कर देना है, देखी फ्रेंड मैंने तीनों में ब्लेक कलर को लगा दिया है, अब यह सूख गया है, अब हम हाइलाइट करना है तो जहां जहां उठा हुआ पोर्षन है उस पोर्षन को हम हाइलाइट करेंगे इस तरह इसमें गोर्डेन कलर से हाइलाइट करेंगे जो भी उठा पोर्शन है, इसमें भी देखिए जिस तरह यहां पर जो है कारी-गरी किया हुआ, इस कारी-गरी सब में हम लोग इस तरह हाइलाइट कर देखिए, मैंने तीनो में हाइलाइट कर दिया है, गोल्डन कलर से, और देखिए, यहां कुतना सुंदर लग रहा है, इसके चारो और गम लगा लें, और इसे बीच में फिक्स कर देए, यह हमारा अब इसमें फिक्स हो गया है, अब हमें क्या करना है, इसे इसके ऊपर फिक्स करना है, इसके भी हम गम लगा लेंगे, गम लगा लेंगे और इसे इसके ऊपर इस तरह फिक्स कर देंगे, हमारा या कैंडल होल्डर बन गया है, तो देखिए, बेकार की समानों से मैंने यह बहुत सी सुन्दर एंटिक लुक वाला कैंडल होल्डर बना कर तयार किया है, आप इसे इस तरह देख सकते हैं, अभी या ठीक से लटका नहीं, अभी देखिए, अभी देखिए, देखिए हमारा या खुबसूरत एंटिक कैंडल होल्डर है, और वो भी किससे बना है, कोकोनेट के से बना है, तो दोस्तों, यह आपको मेरा या वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले, इस पर आप इस तरह केंडल रख सकते हैं, और इसे इस तरह जलाकर देखें, कितना हाँ, देखिए फ्रेंड, कितना सुंदर लग रहा है, प्लीज, मेरे वीडियो को जरूर लाइक करें, मिलते हैं आगले वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद,